So hello everyone, welcome to agroacademy. आज के इस वीडियो में एक नई scheme कवर करने जा रहे हैं, DAY-NRLM, जिसका पूरा नाम है दीनदयाल अंत्योदय योजना, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट scheme है। एफ ओ एग्जाम में आपके क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलते हैं और भी जो नाबार्ड से एग्जाम है वहाँ से क्वेश्चन तो ऑलरेडी इस बार आ चुके हैं। तो एक इंपॉर्टेंट scheme है और मैंने कोशिश किया कि शॉर्ट में जो जो मेन मेन डाटा है, जो करंट के डाटा है, उन्हीं को बताया जाए। तो ज़्यादा लेंदी नहीं करूँगा वीडियो को, तो बहुत ही शॉर्ट में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। तो अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइए, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे। तो ये जो मैंने इमेज उनकी वेबसाइट से उठा के डाली हुई है, तो यहाँ से अगर आप देखेंगे ध्यान से तो चार क्वेश्चन यहीं से बन रहे हैं। एक ये क्वेश्चन है आपका, एक ये क्वेश्चन है और एक आजीविका पोर्टल से क्वेश्चन भी बना था कि आजीविका पोर्टल आपका किसके अंडर में आता है। और ये आपका सारस, ई सारस ऐप जो है अभी, ई सारस ऐप, तो अभी इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है आपका किसमें, अभी जो फेज़ वन हुआ था नाबार्ड का, वहाँ पे क्वेश्चन बना था कि ई सारस ऐप किस पे किसके अंडर में आता है, किसके थ्रू लॉन्च किया गया, तो आपका DAY-NRLM के अंदर आता है। और इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी आपको ये भी याद रखना है कि मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट इसकी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है DAY-NRLM की, ठीक है। आ, उसके बाद यहाँ डेट बता दी कि भाई जून 2011 से ये वर्किंग में है। तो ये है इतना पोस्टर। अगर आपको वेबसाइट विजिट करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे। आपको मैं एंड में कुछ क्वेश्चन भी रखा है मैंने, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, उसको भी कराऊंगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप आखिरी तक ज़रूर देखिए, ठीक है। सबसे पहले हम scheme के बारे में बात कर लेते हैं। scheme क्या है, कब लॉन्च हुआ था, किस मिशन पे ये वर्क कर रही है। तो अगर आप देखेंगे तो लॉन्च डेट जो है इनका थर्ड जून 2011, 3 जून 2011 को ये लॉन्च हुआ था। और जब ये लॉन्च हुआ था तो उस समय पर स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना के नाम से बना था और इसको रीस्ट्रक्चर करके इसको रीमॉडल बनाया गया कैसमें, nrlm के नाम से, ठीक है। स्टार्टिंग में जब ये लॉन्च हुआ था नाम दिया गया था स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना के नाम से इसको बुलाया गया। उसके बाद इन्होंने रीस्ट्रक्चर कर दिया किसको, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना को, किसमें, nrlm में। तो यहाँ से क्वेश्चन आपको बन सकता है कि लॉन्च डेट क्या है और ये कब ये रीस्ट्रक्चर्ड हुआ था। उसके साथ अगर क्वेश्चन बनता है कि भाई इसमें इसका जो पूरा नाम अभी DAY-NRLM है वो कब पड़ा था, स्टार्टिंग में तो nrlm था, तो ये आपको आंसर मार्क करना, नवंबर 2015 में इसका पूरा नाम बन गया दीनदयाल अंत्योदय योजना, जो अभी हम जान रहे हैं DAY-NRLM के नाम से। इतना बात क्लियर आपको, सिंपल जो इंट्रोडक्शन मैंने आपको बता दिया कि कब लॉन्च हुआ था और ये इसका नाम रीनेम कब किया गया था, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये scheme जो फोकस किस पे फोकस कर रही है अभी, तो जो प्रोग्राम है ये scheme है promoting the self help self employment. जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है, जो गांव के पुअर लोग हैं, गांव के रूरल एरिया के लोग हैं, उनको सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मिले। And the basic idea behind this program is to organise the poor into SSG।
जो गरीब लोग हैं हमारे देश में उनको एक ऑर्गेनाइज मैनर में सेल्फ हेल्प ग्रुप में लाया जाए, एसएचजी के फॉर्म किया जाए। ठीक है, आपको पता होगा एसएचजी अभी बहुत ज़्यादा बढ़ावा दे रही है गवर्नमेंट, और अभी इनका जो रिवॉल्विंग फंड है उसमें भी इंक्रीमेंट आया है। कितना बढ़ा हुआ है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटा है, आपको बताऊंगा मैं आगे कि एसएचजी का जो रिवॉल्विंग फंड है अभी के समय पर कितना है। तो एसएचजी को लेकर सरकार काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है और इस पर काफ़ी अच्छे से काम कर रही है। तो एसएचजी का आप समझ लीजिए कि हर एक विलेज में अलग अलग घरों से दस महिलाएं मिलकर एसएचजी फॉर्म करती हैं, जिसको हम सेल्फ हेल्प ग्रुप के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो ये बात आपको थोड़ा सा गौर करने वाली है, ध्यान में रखिएगा। उसके बाद अगर हम देखें तो ये जो प्रोग्राम है आपका वर्ल्ड लार्जेस्ट इनिशिएटिव है, जो अभी स्टार्ट हुआ DAY-NRLM का इनिशिएटिव, वो सबसे बड़ा है, दुनिया में सबसे बड़ा इनिशिएटिव है। किसके लिए? Improve the livelihood of poor. ठीक है, एक गरीब तबके के जो लोग हैं उनकी लाइवलीहुड को बढ़ाने के लिए, उनको लाइवलीहुड को इम्प्रूव करने के लिए दुनिया का सबसे बड़ा इनिशिएटिव ये स्टार्ट हुआ है अपने देश में DAY-NRLM के नाम से। ठीक है, इसको सपोर्ट कौन कर रहा है? वर्ल्ड बैंक खुद सपोर्ट कर रहा है। कितना इन्होंने सपोर्ट किया? लगभग वन बिलियन डॉलर पैसे इन्होंने रुपए लगाए हैं scheme के लिए, खर्च किए हैं लगभग। और जैसे मैंने आपको बताया इंप्लीमेंटिंग एजेंसी कौन सी है? मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट। ये आप याद रखिए, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर आती है ये scheme आपके DAY-NRLM. ठीक है, और उसके बाद ये पीआईबी का डाटा था। अभी इस प्रोग्राम के अंदर अभी एक योजना शुरू की गई, संगठन से समृद्धि, किसके लिए? Leaving no rural women behind. ठीक है, गवर्नमेंट ने ये योजना चलाई है संगठन समृद्धि। तो ये आपसे पूछ सकते हैं, जुलाई में भी जुलाई की न्यूज़ है, तो संगठन समृद्धि किससे रिलेटेड है? आपके DAY-NRLM से रिलेटेड है। ठीक है, ये पीआईबी का डाटा है। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट डाटा है, यहाँ से क्वेश्चन बनने के काफ़ी ज़्यादा हाई चांसेस हैं। ठीक है, तो DAY-NRLM के अंदर पूछ सकते हैं भाई अलग अलग जो सेक्शन है, वीकर सेक्शन है, कितने परसेंटेज में हैं, तो आपको मार्क करना। अगर एस सी एस टी का पूछे कि एस सी एस टी कितने परसेंट हैं DAY-NRLM के अंदर जो कि बेनिफिशरीज हैं, लगभग फिफ्टी परसेंट जो बेनिफिशरीज हैं वो एस सी एस टी के कैटेगरी के लोग हैं, पंद्रह परसेंट हैं जो माइनॉरिटी के हैं, तीन परसेंट परसेंट जो ऐसे पर्सन हैं जो डिसेबिलिटीज़ हैं, मतलब कुछ ना कुछ उसमें डिसेबिलिटीज़ हैं। तो ये आपको परसेंटेज पता होना चाहिए जित अलग अलग बेनिफिशरीज कितने परसेंटेज में हैं DAY-NRLM में। तो ये प्रोग्राम जो है इसको पता है कि भाई भारत में हंड्रेड परसेंट कवरेज तो करना ही है। ठीक है, भारत में हंड्रेड परसेंट कवरेज करना है, जितने भी अलग अलग रूरल लोग हैं, रूरल हाउस होल्ड हैं, उनमें कवरेज करना है जो कि इस कैटेगरी में आते हैं, इस क्राइटेरिया के अंडर में आते हैं। उस क्राइटेरिया को डिसाइड कौन करता है कि भाई ये DAY-NRLM के अंडर आ सकते हैं कि नहीं आ सकते, तो socio economic and caste census. तो सेक के through at least one deprivation criteria होना चाहिए, जो भी रूरल हाउस होल्ड हैं वो DAY-NRLM के अंडर में आ सकते हैं कि नहीं आ सकते, ये सेक डिसाइड करता है। आपको मैं पीआईबी के जो न्यूज़ में वो था वो दिखा देता हूँ। तो जो हाउस होल्ड है, रूरल हाउस होल्ड, उनको आइडेंटिफाई कैसे करेंगे? Through the process of participatory identification of poor, PIP के रूप में the household with at least one deprivation as per the socio economic and caste census. SEC 2011 database के थ्रू हम ये आइडेंटिफाई करेंगे कि वो एलिजिबल हाउस होल्ड हैं कि नहीं है, इस मिशन के अंडर में आने के लायक हैं भी नहीं है। तो ये बातें आपको यहाँ से ध्यान में रखनी है। तो ये इतना बात आपको समझ में आया, आपको परसेंटेज याद रखना है कि और क्राइटेरिया कौन डिसाइड करता है ये आपको ध्यान रखना है। सेक और पीआईपी, सॉरी ये पीआईपी के थ्रू हम आपको एलिजिबिलिटी बताते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, फंडिंग पैटर्न जान लेते हैं इसमें। तो ये scheme आपकी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड scheme है, तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड scheme है तो आपका इसमें स्टेट और सेंट्रल दोनों के खर्चे लगने वाले हैं। बस शेयर पता होना चाहिए कितना परसेंट सेंट्रल दे रहा है, कितना परसेंट स्टेट दे रहा है। तो अगर हम सभी स्टेट की बात करें तो आपका सिक्सटी फोर्टी का रेशियो रहता है, लगभग सेंट्रल आपका साठ परसेंट और स्टेट आपका फोर्टी परसेंट शेयर में रहते हैं। अगर हम नॉर्थ ईस्टर्न रीजन की बात करें, ठीक है, एंड सिक्किम की बात करें तो नाइन्टी और टेन का रेशियो रहता है सेंट्रल और टेन स्टेट का। और यूटीज़ की बात करें, जितने भी यूटीज़ हैं स्टेट को छोड़कर, तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सेंट्रल है, सेंट्रल मतलब सेंट्रल पैसे दे रहा है, ठीक है। तो ये आपके फंडिंग पैटर्न आपको पता होना चाहिए कि डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है। तो DAY-NRLM जो scheme है कितना परसेंट सेंटर देता है, कितना परसेंट स्टेट देता है, वो रेशियो आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे उसके बाद आपको कुछ मेन मेन कंपोनेंट जो हैं, तो चार जो मेन कंपोनेंट है scheme के वो आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन में दे देगा पांच कंपोनेंट, पूछेगा कि which of the following is not a component of day NRLM, तो ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं। तो सबसे पहला कंपोनेंट कौन सा है, सोशल मोबिलाइजेशन, ये आपका मेन कीवर्ड है, सोशल मोबिलाइजेशन याद रखना है। And the promotion and strengthening of self managed and financially sustainable community institution of the rural poor women, ठीक है। सोशल मोबिलाइजेशन ये मेन कीवर्ड याद रखिए। Financial inclusion second component, sustainable livelihood and social inclusion, ये आपका मेन मेन कीवर्ड है। ये चारों कंपोनेंट आपके दिमाग में होने चाहिए। Social mobilisation, financial inclusion, sustainable livelihood, social inclusion, ये आपके चार मेन कंपोनेंट हैं DAY-NRLM के, ठीक है। हाँ, ये मैं डाटा की बात कर रहा था एसएचजी में जो आपका अभी के समय पर जो इन्वेस्टमेंट हुआ है और रिवॉल्विंग फंड कितना है वो आपको पता होना चाहिए। Under the mission the there is a provision of providing revolving fund, तो इसी मिशन के अंडर में हम रिवॉल्विंग फंड देते हैं एसएचजी को, जो पहले के टाइम पे ये शायद फिफ्टीन टेन से फिफ्टीन के था, ठीक है। तो ये पुराना डाटा है, उसके बाद इन्होंने बढ़ा के बीस से तीस हज़ार रुपये कर दिए पर एसएचजी। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आपके बन सकते हैं कि पर एसएचजी जो है कितना भी रिवॉल्विंग फंड है, ठीक है। कम्युनिटी इन्वेस्टमेंट फंड पूछे, सीआईएफ के बारे में पूछे तो पर एसएचजी को लगभग ढाई लाख रुपए मिल रहे हैं कम्युनिटी रिवॉल्विंग फंड के रूप में, ठीक है। उसके बाद कुछ स्टैटिक्स हैं, जियोग्राफिकल कवरेज अंडर एनआरएलएम, तो कुछ मेन मेन जो मैंने डाल के रखे हैं कि number of state and UTs कितने कवर हैं, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट कितने कवर हैं इसमें, ब्लॉक्स कितने कवर हैं, ग्राम पंचायत कितने कवर हैं। जो बड़े बड़े डाटा हैं आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, मेन मेन चीज़ है वही याद रखिए, बस मैंने आपको जानकारी के लिए दे, दे दिया यहाँ पे।
अब एक चीज़ और है, यूनियन बजट में अभी आ, कितना इनको फंड वगैरह मिला है उसके बारे में देख लेते हैं। नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन को लगभग सेवन एक्स इंक्रीज़ मिला है लग आपके पिछले नौ सालों में लगभग सेवन एक्स का इंक्रीज़ हुआ है। आप देख लीजिए 2015-16 से लेकर अभी 23-24 का डाटा है, यहाँ पे मैंने डाल दिया है। बजट एलोकेशन करोड़ों में है, आप इसको याद रखिए, ठीक है। बस आ, यही है, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो मैंने जो मेन मेन पॉइंट था यहाँ पे आपको बता दिया है। तो आपको कुछ जो मेन मेन ऑब्जेक्टिव वो करा देता हूँ। अभी ऑब्जेक्टिव पे चलते हैं सीधा। एमसीक्यू क्वेश्चन क्या क्या है। पहला, day NRLM scheme MORD will be provided revolving fund, ठीक है। तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर ही आती है DAY-NRLM. अभी ये रिवॉल्विंग फंड प्रोवाइड करा रहे हैं as a corpus region between, वही बताना है पर एस एस जी को कितना मिल रहा है, ठीक है। To strengthen their institutional and financial management capacity and build a good credit history within the group. तो अभी जो मैंने ऊपर नंबर बताया था उसी के बारे में क्वेश्चन है ये कि पर एस एस जी कितना रिवॉल्विंग फंड मिल रहा है, तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। बीस से तीस हज़ार रुपये पर एस एस जी को रिवॉल्विंग फंड के रूप में पैसे मिल रहे हैं। क्वेश्चन है आपका Maharishi proposal is associated with, जो आपका महर्षि प्रपोजल है किस चीज़ से एसोसिएटेड है, तो ये न्यूज़ में था कि मिलेट प्रमोशन से लेकर रिलेटेड है ये महर्षि प्रपोजल आपका, तो ये आप ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर सेकेंड देख लेते हैं। संगठन समृद्धि, अभी हमने बात किया, leaving no rural women behind is associated which of the following scheme, तो आपका आंसर हो जाएगा day NRLM, option number D. ये ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं। Question number three, Saathi portal and mobile app launch by the ministry of agriculture associated with. अभी हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ agriculture ने लॉन्च किया है साथी पोर्टल और मोबाइल ऐप। ये पूछ रहे हैं किस चीज़ से रिलेटेड है। ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र अवेलेबिलिटी को बताता है, क्रेडिट डिसबर्सल स्मॉल फार्मर के लिए है, seed production, quality seed identification and seed certification, या फिर कस्टम हायरिंग सेंटर। इसमें से आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आज इसको मिटा देते हैं यहाँ पे। ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट है, सीड प्रोडक्शन और क्वालिटी सीड को आइडेंटिफाई करने के लिए एग्री मिनिस्ट्री ऑफ agriculture ने अभी साथी पोर्टल और इसको ऐप को लॉन्च किया है। ये तीन क्वेश्चन हैं, आपको इस PDF को डाउनलोड करना है तो agroacademy के टेलीग्राम पे जाइए, डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे मैं डाल दूंगा। और इसका क्विज अटेम्प्ट करना है तो आपको उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस scheme से रिलेटेड आप क्विज भी जाके अटैम्प्ट कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में, ठीक है। तो ये था वीडियो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।